क्रिकेट के मैदान में जम कर पसीना रहे शाहिद कपूर अगली फिल्म की तैयारी जोरों पर बलेवुड के अभिनेता शाहिद कपूर इन दिनों अपनी अगली फिल्म की तैयारी में लगे हुए हैं जी हाँ आपको बाद दें की शाहिद कपूर की अगली फिल्म जर्सी का रिमेक है जिसमें वो क्रिकेटर का किरदार निभाने वाले हैं यही कारण है कि इस वक्त अभिनेता शाहिद कपूर क्रिकेट के मैदान में जम कर पसीना बहाते हुए नजर आ रहे हैं हाल ही में शाहिद कपूर की कुछ तस्वीरें सामने आई हैं जिसमें वो बिल्कुल क्रिकेटर के अंदाज में दिखाई दे रहे हैं उनका ये लुक देखकर खुद उनके फैंस भी हैरान हैं सामने आई इंताजा तस्वीरों में अभिनेता शाहिद कपूर क्रिकेट के मैदान में पसीना बहाते नजर आ रहे हैं साथ ही शाहिद अपने रोल को और दमदार बनाने के लिए क्रिकेट की कोचिंग भी ले रहे हैं अभी सामने आई तस्वीरों में हेलमेट लगाए और हाथ में बैट लिए नजर आ रहे हैं इस से पहले भी शाहिद कपूर के क्रिकेट खेलते हुए कि तस्वीर सामने आई थी अगर हम फिल्म जर्सी की बात करें तो ये तेलगू फिल्म की रीमेक है आपको बता दे की फिल्म कभीर सिं के बाद दूसरी बार शाहिद कपूर रीमेक फिल्म में काम कर रहे हैं फिल्म जर्सी एक तेलगू फिल्म की रीमेक है और फिल्म का हिंदी वर्जन गौतम 6 रीडाइरेक कर रहे हैं और आज बात ये है कि उन्होंने ही फिल्म का तेलगु वर्जन बनाया था। जर्सी का हिंदी रिमेक फिल्म अगले साल 28 अगस्त कुदेज भर के सिनेमा घरों में रिलीज हो सकती है। फिल्म में शाहिद कपूर के आलावा 23 साल की कंणडएक ट्रेस रश्मी का मंदाना नजर आने वाली थी। माना जा रहा है कि मेकर्स उनकी जगे सुपरतिस और बांटला हाउज में काम कर चुकी मरेनाल थाकुर को कास्ट कर सकते हैं। हाला कि अब सभी की नजर इस बात पर है कि क्या शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी कबीर सिन की तहें सुपर हिट होगी या नहीं।